स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी ऑनर मोबाइल में यदि आपका वीडियो कॉल और यहाँ पे ऑडियो कॉल जो है वॉइस कॉल काम नहीं करता है तो उसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है कि जब भी हम किसी को कॉल करते हैं तब हमें यहाँ पे वीडियो कॉल का ऑप्शन जो यहाँ पे शो होना चाहिए वो शो नहीं होता है।
The number you're calling is currently switched off.
और यहाँ पे शायद और यहाँ पे Voice कॉल भी क्या होता है तो हम जिसको फ़ोन लगा रहे हैं वो रिसीव तो करता है लेकिन हमारा वॉइस जो है उन तक नहीं पहुँच पाता है, ठीक है।
Please.
तो वो प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए, या फिर दोस्तों हो सकता है कि आवाज़ के रिगार्डिंग, वॉइस कॉल के रिगार्डिंग या वीडियो कॉल के रिगार्डिंग आपका जितना भी प्रॉब्लम आ रहा है उसे आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये किस लिए हमें प्रॉब्लम होता है वो सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जब आप यहाँ पे किसी को कॉल करते हैं, किसी को कॉल करते वक्त आपको वीडियो कॉल का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है, तब तो ये हो सकता है कि आपके मोबाइल में ये फीचर है ही नहीं, ठीक है। नंबर वन तो ये हो सकता है। और दूसरा ये हो सकता है कि आपके मोबाइल में तो है लेकिन जिस बंदे को आप कॉल करते हैं उसके मोबाइल में वीडियो कॉल का फीचर अवेलेबल नहीं है, तो इसलिए आप कॉल नहीं कर पाते वीडियो कॉल, ठीक है। वीडियो कॉल का ये प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन दोनों के पास भी है, लेकिन भी वीडियो कॉल का फंडा है। तब आपको आगे क्या करना है वो मैं आपको आगे बताऊँगा, ठीक है। तो वो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपको अपने मोबाइल का सेटिंग्स पे जाना है और सेटिंग्स पे जाने के बाद में आपको एकदम नीचे आना है। सबसे पहले तो एकदम नीचे आके आप चले जाइए एडवांस सेटिंग्स पे और यहाँ पे एकदम नीचे आके बैकअप एंड रीसेट पे चले जाइए और यहाँ पे रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक कीजिएगा। अभी यहाँ पे अपना रीसेट ऑल सेटिंग पे क्लिक करके इसे रीसेट कर दीजिए, ठीक है। ये रीसेट करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, री-, रीसेट कर लीजिएगा। उसके बाद में एक बार आपका कॉल और आपका वीडियो कॉल चेक कीजिएगा, आपका काम करता है कि नहीं। काम कर जाता है सही बात है, काम नहीं करता है। अभी मैं आपको मेन सेटिंग बताने वाला हूँ। सेटिंग्स पे चले आइए और एप्लीकेशन पे चले जाइए और एप्लीकेशन पे आने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले तो वीडियो कॉल का बात करते हैं। वीडियो कॉल के लिए आपको कैमरा खोलना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको स्टोरेज में जाना है। स्टोरेज में जाने के बाद में यहाँ पे क्लियर डाटा में क्लिक करके इसे ओके कर देना है, क्लियर कर देना है, ठीक है। ये क्लियर करने के बाद में दोस्तों आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद में दोस्तों आपको दोबारा बैक जाना है और यहाँ पे वीडियो कॉल का काम हो चुका है। अभी आपको यहाँ पे कंटेक्ट पे जाना है या फिर कॉल का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। सिंपली आप स्टोरेज पे चले जाइए, क्लियर डाटा में क्लिक करके ओके कर दीजिए, ठीक है। ये ओके करने के बाद में दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, आपका यहाँ पे परमिशन पे जाना है एक बार और ये सारा परमिशन आपको अलाउ कर देना है। स्पेशली ये माइक्रोफोन जो है ये आपको अलाउ करना है। ये अलाउ नहीं करेंगे तो आपको कभी भी वॉइस नहीं आएगा। तो इतना कर दीजिए। उसके बाद में अपना मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तब आप जो है यहाँ पे मोबाइल में आके आप सिस्टम अपडेट चेक कीजिए। यदि आपका सिस्टम अपडेट आया है तो आपको ये अपडेट कर लेना है, ठीक है। ये करने के बाद में डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.